रोज़ाना एक चमच लेने से 36 की कमर को 25 तक लेया गए नुस्खा नमस्कार वो हमेशा ऐसा खाना खाते थे जसे उनका metabolism rate हमेशा बैतर रहता था और यह जो उपाय है यह उपाय दोस्तों आपके metabolism को बैतर बनाएगा जिससे खाना आपके शरीर में सड़ेगा भी नहीँ अच्छे से पचेगा और बोड़ी तेजी से fat burn करेगी और 36 की कमर 25 तक आएगी इस नुस्खे को आपको कैसे बनाना है? आईए देखते हैं। इस नुस्खे को बनाने के लिए हमें दोस्तों यहाँ पर केवल दो ही चीज़े चाहिए। और पहली जीर जो आपको बाजार से लानी है वो है यह काली जीरी। वजन घटाने के लिए दोस्तो काली जीरी एक ओश्धी की तरह काम करती है और metabolism rate को बहतर करने के लिए इसका कोई तोड नहीं यह आपको कुछ ही इस तरह की दिखेगी आप इसे किसी भी local क्रियाना स्टोरिया पंसारी की दुकान से काली जीरी लेकर आ सकते हैं मोटापा खतम करने और पेट की चरबी गायब करने में दोस्तो काली जीरी बहुत अच्छी है क्योंकि दोस्ते यह ना केवल हमारे पेट की चरबी गायब करती है साथी साथ पेट से जुड़ी होई हर तरह की समस्या को ठीक करती है इससे हमारा metabolism rate बहतर होता है जिससे कोई भी खाना हमारे शरीर को लगता है ना कि पेट में कठा होकर वो पेट की चरबी बन जाता है इसी के साथ साथ दोस्तो काली जिरी के और भी कई तरह के फायदे हैं कैलेस्ट्रल को नियंत्रिट करने, डाइबर्टीज को कंट्रोल में रखने के लिए पेट दरद और शारीर की विकारों को ठीक करने के लिए Cancer की रोक्ताम और सरदी जुकाम में भी दोस्तों ये एक आयरुवधिक चड़ी की तरह काम करती है आपको दोस्तों यहाँ पर एक कटोरी में काली जीदी लेनी है और इसके तीन चम्मज हमें खाली बाउल में मिलाएंगे इस नुसके के दोस्तों हम पाउडर की फॉम में मनाएंगे इसलिए आपको इसके तीन चम्मज लेने है और इसी के साथ साथ दूसरी चीज आपको यहाँ पर लेनी है वो है ये अलसी के बीच जिसे इंगलिश में दोस्तों फ्लेक्सीट कहा जाता है नुट्रिशन से भरपूर होने के साथ साथ अलसी में दोस्तों फाइबर भरपूर मातरा में होता है क्योंकि फाइबर लेने से हमारा पेट हमें भरा भरा महसूस होता है जिससे लंबे समय तक हमें भूग भी नहीं लगती जिससे हम खाना कम खाते हैं और हमारा वजन तेजी से गिरता है आपको दोस्ति यहाँ पर अलसी को दो चम्मच के पराबर इस काली जीरी में डालना है हम यहाँ पर इसे दो चम्मच मिलाएंगे और काली जीरी तीन चम्मच लेकर इन दोनों को हम mix कर लेंगे और इसे धीमी आज पर पका लेंगे क्योंकि दोस्तो हम इसका powder तयार करेंगे अगर इसमें हलकी सी भी नमी हुई तो powder जो है चिपकने लग जाएगा इसलिए आप इसे हलका सा भोल लीजिए ताकि काली जीरी आलसी में हलकी सी भी नमी है वो निकल जाए और उसके बाद इसे ठंडा कीजिए और पीस कर इसका powder बनाईए देखी दोस्तो हमने यहाँ पर इसका एक powder बनाया है इसमें दोस्तो आपको एक काकरी चीज मिलानी है जो स्वात के साथ साथ आपकी सिहत के लिए बे अच्छी है और वो है सेंधा नमग हम दोस्तों यहाँ पर सेंधा नमग लेंगे आपको लगबग आधी चमच के बराबर सेंधा नमग इसमें मिला देना है यह उपाई दोस्तों आपको वजन कम करने के साथ साथ आपके metabolism rate को बहतर बनाएगा जिससे वजन तो आपका कम होगा लेकिन आने वाले समय में आपको ये काली जिरी वाला नुस्खा लीजिए और इसको दोस्तों हम यहाँ पर एक गिलास करम पानी के साथ सुभा के समय लेंगे आप सुभा सुभा इस काली जिरी के नुस्खे को एक चमच के बराबर लीजिए और इसे पानी में घोल कर धेरे धेरे पी लीजिए और इसे पीन जिससे दोस्तों यह आपका खाना हजम करने में मदद करेगा, मेटाबोलिजम रेट बढ़ाएगा जिससे खाना तेजी से पचेगा और फैट बर्निंग प्रक्रिया शुरू होगी जिससे आपका वजन कम होगा इस उपाई को दोस्तों आपको इसी तरह से दिन में दो बार लेना है और पंदरा दिन तक इनुस्का लेने से आपको दोस्तों मन चाहे रिजल्ट मे लेंगे वजन घटेगा, पेट अंदर होगा और आप हलका महसूश करेंगी और इस नुस्खे को लगातर लेने से आने वाले समय में आपका दोबारा वज़न भी नहीं बढ़ेगा आज की जान करीवस यहीं तक थी पसंद आये तो से लाइक और दोस्तों में भी शेयर करें साथी चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि इस तरह के वीडियो आपको मिलती रहें वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद